मेरे साथ बोलेंगे जैहेन, आप सब अच्छे माता-पिता की संतान हैं, कोई शक? आप सब भी अच्छे माता-पिता की संतान हैं, अगर इस ट्रेनिंग में किसीने कोई भी बत्तमीजी की हाथ पीछे, आपके माता-पिता का अपमान होगा, मेरी बात समझ रहा है? अगर अच्छा वैभार करेंगे तो माता पिता का सम्मान होगा अगर बुरा वैभार करेंगे तो माता पिता का अपमान होगा अपने साइस के हिसाब से हमें बनानी नहीं चाहिए लाइन आप खुद अपने हिसाब से खड़े हो सकते हैं ठीक है बोलो अब तुमारे पिता जी का नाम क्या है ये जब तुम अपने पिता जी का नाम ऐसे ले सकते हो तो मेरा नाम भी थापर लोगे बड़े का नाम कैसे लेते हैं थापर बोलो श्री लगाते हैं और मेरा नाम अगर आपको नहीं मालूम है तो आपको लेना नहीं चाहिए समझ गए? तुमारे पिता जी का नाम क्या है? लललन राम लललन नाम तुमारे छोड़े भाई है? तुमारे छोड़े भाई का नाम क्या है? छोड़ी बहन का नाम बताओ तो मुस्कान का जैसे नाम लिया वैसे ललन राम भी बोला तो पिता में और भेन में कोई फर्क तो हुआ नहीं है भाई में ठीक है बहुत छोटी सी बात है सिर्फ यहां मिलिटरी ट्रेनिंग नहीं है बलकि आपको सामाजिक ज्यान भी होगा कि आपका व्यभार कैसा होना चाहिए आप कहीं भी रहें लाल बहादुर शास्त्री जी कौन थे कोई मुझे बता सकता है जरा हाथ खड़ा करके लाल बहादुर शास्त्री जी कौन थे? बोलो बोलो घबराव मत बोलो प्रेसिडेंट थे कहां के? प्रेसिडेंट का क्या मतलब होता है? हिंदी में कौन से क्लास में पढ़ते हैं? एट में ओर राइट कोई बता सकता है हमारे आज के आज कल उत्तर प्रदेश के प्रधान मंत्री कौन है? प्रधान मंत्री है? ओके तो उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री कौन है? मोदी अच्छा बताओ किसने बोला मोदी? वेरी गुड शाबाश तुम क्या नाम है तुमहरा? तुम्हारे लिए भी तालिया नहीं बच सकती हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री हैं श्रीमान योगी जी और प्रदान मंत्री हैं देश के मोधी जी मोधी भी ऐसे बोल रहे हो जैसे तुम अपने छोड़े भाई का नाम लेते हो मोदी नहीं मोदी जी एक चोटी सी बात पर मैंने आपको कितनी अच्छी बातें समझा दी हैं अब हम ट्रेनिंग करेंगे धूप में पिगल सकते हो क्या तुम तेज बारिश में बह सकते हो क्या और अगर भूकम पा जाए तो क्या उड़ जाओगे गिर जाओगे तो फिर करना है जो मैं तुम्हें बताता हूँ कोय शाग करते हैं बसंजी को से क्लास में पढ़ते हैं आप अच्छा एक बात बताओ सिगरेट पीना बहुत अच्छी बात है बुरी बात है शराप पीना बहुत अच्छी बात है गुटका खाना बहुत अच्छी बात है बुरी बात है सूखा और गीला तंबाकू खाना बहुत अच्छी बात है बुरी ब से बहुत सारे लोग गाली देते हैं, जब गुसा आते हैं तो गाली देते हैं, इसका मतलब आप बहुत सारी बुरी चीज़ें करते हैं, चोरी करना तो बहुत ही अच्छी बात है, उसमें जेब में बहुत पैसा आ जाता है, तो आप अच्छी तरह जानते हैं कि अच्छा क्य क्या है और बुरा क्या है अनुशासन हीन होना अच्छी बात है येस अनुशासन हीनता क्या होती है अनुशासन हीनता क्या होती है बताइए अनुशासन हीनता है कि आपको जो कहा गया वो आप नहीं मानते और आप उल्टे सीधे काम करते हैं शोर मचाते हैं वो अनुशासन ही समझ गए पंडी जी क्या नाम भाई नाम फैजान भाई कैसे हैं शलो वेरी गुड सो एक बार जैहिन शुरू करके जैहिन करेंगे और हम exercise शुरू कर देंगे कोई शाग